आज मैंने हमारे पूर प्रधानमंत्री डॉक्टर मन्बोन सिंग का एक इंटरव्यू पड़ा है उन्होंने का कि हमने भी बहुत सारी सर्जिकल स्ट्राइक की थी लेकिन उसका फाइडा नहीं उठा सके अब एक एसान का कॉंग्रेस के पास अभी एक ही पूर्व प्रधानमंत्री है पहले रिमोट से सरकार चलवाई जाती थी एक परिवार के द्वारा और रिमोट से कुछ बुलवाए जाता है लेकिन आपको इस बात की चिंतानी हुई महबूबा मुफ्ती जब मुझे मिली उन्होंने का कि मोजी जू को ये बात ज़रूर कहिए कि आप पाकिस्तान न्यूक्लियर पावर है कुछ करना नहीं चाहिए कुछ भी हो सकता है मैं हरान हो जाता हूँ कि जो लोग हिंदुस्तान में अपने आपको नेता मानते हैं भारत के समिधान के हिसाब से चुनाव लड़ते हैं भारत के समिधान की व्यवस्ता के तहत सरकारे बनाते हैं लेकिन जब बात करते हैं तब पाकिस्तान की भाषा बोलते हैं इस से बढ़ा इस देश का कोई दुरभाग्य नहीं हो सकता जहां तक नुकलियर का सवाल है भारत एक बहुत ही जिम्मेवार देश है और पूरी दुनिया में हमें एक रिस्पोंसिबल कंट्री के रूप में हम जाने जाते हैं और हमारा आचरन से जाने जाते हैं सब्दों से नहीं हमी हैं जिनोंने नुकलियर के हमारी डॉक्ट्रीन में नो फर्स यूज ये डिकलेर किया हुआ है दिनिया के दबाउ में नहीं किया है यह तल विहारी वाधपा जीने डॉक्ट्रीन में भारत के हिम्मत की बात है और भारत उस मेट्रस से मस नहीं है कोई भी सरकार आइं तो मैंने एक दिन अभी क्यां दिया है अब बहुत हो गया यए खिलोना नहीं है एक responsible country का भेवार होता है और भारत इस विशे में responsible है